शीर्ष वरीयता प्राप्त और खिताब के प्रबल दावेदार भारत के kidambi srikanth तथा ajay jayaram ने बेहतरीन प्रदर्शन करते हुए स्विस ओपन बैडमिंटन टूर्नामेंट के सेमीफाइनल में प्रवेश कर लिया है। वहीं अब इन दोनों खिलाड़ियों के बीच सेमीफाइनल में मुकाबला होगा, जिससे एक भारतीय खिलाड़ी का फाइनल में पहुंचना तय है। विश्व के चौथे नंबर के खिलाड़ी Srikanth ने आठवीं सीड जापान के takuma ueda को शुक्रवार को इकतीस मिनट तक चले मुकाबले में इक्कीस ग्यारह, इक्कीस बारह से हराया, जबकि जयराम ने जबरदस्त वापसी करते हुए जापान के kazumasa sakai को अट्ठावन मिनट के कड़े संघर्ष में सत्रह इक्कीस, तेईस इक्कीस, इक्कीस पंद्रह से हरा दिया। बता दें कि Srikanth हाल ही में ऑल इंग्लैंड चैंपियनशिप के पहले राउंड में एक जापानी खिलाड़ी से हार गए थे, लेकिन स्विस ओपन में उन्होंने लगातार बेहतरीन प्रदर्शन कर सेमीफाइनल में अपनी जगह बना ली। वहीं जयराम ने हार के कगार से वापसी करते हुए जीत हासिल की। नेक्स्ट नाइन न्यूज रूम से मैं नीतू।